हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMICWORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं Diamond Comics में He-Man डाइजेस्ट वन का दूसरा और अंतिम भाग। अगली कहानी, रोबोट का त्याग। हॉर्डॉक के शैतानी फ्राइट जोन में भर्त्सना का मास्टर अपना नवीनतम हथियार अच्छाई के खिलाफ युद्ध के लिए बना दिखा रहा था। हवाई हमले करने वाला ये फ्लाइट फाइटर कई महीनों के श्रम के बाद मैंने तैयार कर लिया है। गजब का प्रतीत होता है चमकदार शैतान। ये एक कीड़े की तरह भी दिखता है, क्योंकि ये यान तुम्हें इतना पसंद है। मैं तुम्हें इसकी उड़ान करने दे रहा हूँ। ये कैसे चलता है तुम्हें बता दूँगा। देखते हैं तुम इस खौफनाक हमले में कितना नुकसान पहुँचा सकते हो। मुझे अब अपने नए यान चलाने लायक समझ रहे हैं, मैं धन्य हुआ। ड्रैग स्टोर पर किया गया परीक्षण बताता है कि वह मेरा बहुत वफादार है। अभी तक वह मेरा सबसे विश्वास विश्वास, विश्वासी सैनिक है। ड्रैग स्टोर की कहानी के लिए देखें Diamond Comics का पिछला अंक। अपने चेले को यान चलाना सिखाने में हॉर्डक को देर नहीं लगती। कुछ ही समय में इस परीक्षण से पता चलेगा कि कहीं कुछ यान में बदलने की ज़रूरत है या नहीं। वाह, ये चिड़िया की तरह उड़ता है। उधर मैन एट आर्म्स और उसका रोबोट दोस्त वियर्ड लैंड पर गश्त कर लगा रहे हैं। भूता झील पर क्या हो रहा है देखकर महल वापस चलते हैं। मैं थक गया हूँ। ये फ़ायदा तो मेरे रोबोट होने का है कि मैं थकता नहीं जब तक मेरा आखिरी ईंधन खत्म ना हो जाए। अचानक धुएँ का एक झोंका उन्हें नज़र आता है। रोबोट, पश्चिम की ओर से आते धुएँ को देखो, लगता है कोई मुसीबत में है। अपने जेट स्लेटर पर हमें वहाँ चलने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, चलो। कुछ ही समय बाद देखो एक विशाल कीड़ा उस रेलगाड़ी रेलगाड़ी पर हमला कर रहा है। लगता है हम मदद करने ठीक समय पर पहुँचे हैं। अरे ये तो गड़बड़ लगती है, मेरी ज्ञानेंद्रियाँ तो नहीं बता रही कि वह एक विशाल कीड़ा है। धाए धाए भड़ाक, धातु से बना यान फाइटर यान के अंदर। बहुत अच्छे, रेलगाड़ी पर हमला करने से यहाँ दो वीर योद्धा आ गए। इन्हें मारने पर हॉर्डक बहुत खुश होगा। हा हा, हॉर्डक का यान कमाल का है, इन्हें तो मैं आसानी से ख़त्म कर दूँगा। धाए, ओह, बाल बाल बचे, हमें यहाँ से भाग जाना चाहिए इससे पहले कि निर्दोषों की हत्या हो। यहाँ उत्तर में कुछ गुफाएँ हैं, हो सकता है समय रहते हम वहाँ पहुँच जाएँ। तरकीब काम कर गई। हमारे और रेलगाड़ी में जो भी वाहन चालक है उसने हमें चुना। अब जब रेलगाड़ी वालों के नुकसान होने का कोई डर नहीं है, हम वापस हमला कर सकते हैं। जेट स्लेट तीसरे चालक का उपयोग करो। समझ रहा हूँ, मैन एट आर्म्स तीसरी चाल ही है। खुल कर वार करो। हाई स्पीड चेजर से बदल कर होवर फाइटर कर देता हूँ, उससे बढ़िया निशाना लगा पाऊँगा। अचूक निशाना, एक गया एक बाकी है। धड़ाम! रोबोट रोबोट, जल्दी ऊपर बैठो, मैं यहाँ से ऊँची उड़ान भरकर भाग लूँगा। धन्यवाद मैन मैन एट आर्म्स। थाए थाए। संभले रहो रोबोट, हम डर वाली पहाड़ी की गुफा तक पहुँच जाएँगे। अगर गुफा तक पहुँच गए तो मदद आने तक बचे रह सकते हैं। दूसरे सैनिक ज़रूर जान जाएँगे क्या हो रहा है। Man at arms Z slate की परी शक्ति का प्रयोग करते हुए डर भरी पहाड़ियों की ओर दौड़ता दौड़ता है। अब तुम मुझसे नहीं बच सकते मूर्ख बहादुरों। दोनों के दोनों साफ़, मास्टर ऑफ़ द यूनिवर्स खत्म हो गया। फड़ाक! धमाका रोबोटो और मैन एट आर्म्स को गुफा तक पहुँचा देता है। उफ, भाग्य से हम लोग उस धमाके से बच गए। हम्म, लेज़र खराब हो गए, हम बेबस हैं। फक फक। फ्राइटर फाइट के अंदर, फाइटर के अंदर। हा हा, धमाके के कारण उनके लेज़र खराब हो गए हैं। इस, उस बेबस हालत में मैं खुद जाकर उन्हें ठिकाने लगाता हूँ। उधर गुफा के अंदर ओपटी उत्पादक को, ओपटी उत्पादक को चल गया है। इसके बिना हम लेज़र नहीं चला सकते। काश हमारे पास एक अतिरिक्त उत्पादक होता। हम्म, शायद एक तरीका है रोबोटो, इधर आओ। फ्राइट फाइटर लैंड करता है। जब मैं हॉटडॉग को बताऊँगा कि मास्टर ऑफ़ द यूनिवर्स नहीं रहे, तब वह बड़ा खुश होगा। अचानक, अरे ये नाम नामुमकिन है। मेरे यान के ज्ञानेंद्रियों ने बताया कि उनके लेज़र ख़राब हो चुके हैं। फिर उन्होंने उसे कैसे ठीक कर लिया? मुझे जल्दी से हॉटडॉग के पास लौट जाना चाहिए। उन्होंने थोड़ा फ्राइट फाइटर को तो नुकसान पहुँचा दिया है, कहीं पूरी ही खत्म न कर दें। थाए! गुफा के अंदर हमारी तरकीब कामयाब रही रोबोटो। ड्रैगोसोर को अपना यान बचाने के लिए हमारा पीछा छोड़कर भागना पड़ा। ज़रूर वह आश्चर्यचकित होगा कि हमने अपना लेज़र कैसे ठीक किया। उसे मालूम ही नहीं पड़ेगा कि मैंने ऑप्टिक उत्पादक ठीक करने में तुम्हारे कुछ रोबोटिक अंग इस्तेमाल किए हैं। अब जेड स्लेट रेडियो से मदद बुलाना चाहिए। अपनी प्रयोगशाला वापस पहुंचकर मैं तुम्हारे वह अंग दोबारा लगा दूँगा। जैसा कि मैंने पहले भी कहा था कि रोबोट होने के कुछ फ़ायदे हैं। अगली कहानी, विजेता। अपने किले में बैठा हॉटडॉग एक नया हथियार बनाने में जुटा हुआ है। इस यंत्र को जोड़ते ही मेरा नया हथियार तैयार हो जाएगा। उफ, पर यह बहुत भारी है मालिक। हम्म, पर चलो काम तो खत्म हुआ। कुछ क्षण बाद, अब मेरा नया हथियार प्रयोग के लिए तैयार है। क्या हम इसे चला दें मालिक? मूर्ख, यह अभी चलने के लिए तैयार नहीं है। इसे इंटोन्स पर छोड़ने से पहले मुझे एक चीज़ और चाहिए। उह, अब क्या रह गया मालिक? चटाक! मैंने इस रॉकेट पर एक यात्री की जगह छोड़ी है और वो यात्री होगा He-Man. रॉकेट से बांधकर He-Man को उड़ा दूँगा। फड़ाक! रॉकेट जा गिरेगा इटनॉस पर और सब कुछ तबाह कर देगा। और इधर यात्रा मज़ेदार रही। हमारे राज्य के लोग बहुत शांतिप्रिय हैं। हॉटडॉग और स्केलेटर ना हो तो हम हमेशा सुखी रहें। He-Man ने हमें कितना बढ़िया उपहार दिया है। यह हीरा हमें सदियों सर्दियों में भी गर्म रखेगा। जैसा मालिक ने कहा था वैसा ही हो रहा है। यही मौका है हमने का। यह हीरा तो हॉटडॉग के पास होना चाहिए। लाओ मुझे तो इसे।
ये हमें लूट रहा है। He-Man, बचाओ, हम लूट रहे हैं। बैटल कैट, हमारे मित्रों को हमारी सहायता चाहिए। मैं अभी हॉटडॉग के चमचों की चमचों को सबक सिखाती हूँ। हीरा फेंक दे दुष्ट, नहीं तो हम तुम्हें फेंक देंगे। मुझे नहीं पकड़ पाओगे मूर्ख। सब हॉटडॉग की योजना के अनुसार चल रहा है। अब हीरा बदल देता हूँ। He-Man लुटेरे तक पहुँच गया। ओह, तुमने मुझे पकड़ लिया। ये रहा तुम्हारा हीरा। बढ़िया, लुटेरे ने हीरा फेंक दिया। हमें हॉटडॉग के आदमी को भी पकड़ लेना था He-Man. अभी बताता हूँ कौन किसे पकड़ता है। He-Man के हाथ में हीरा नहीं बल्कि मेरी सम्मोहिनी गेंद है। अब He-Man का दिमाग मेरे नियंत्रण में है। अधिक देर तक नहीं हॉटडॉग, मैं इसे मुक्त करा लूँगी। जोंक, इसकी सारी शक्ति खींच लो। जी मालिक। <laughs> मैं, मैं कमज़ोर महसूस कर रही हूँ। शक्तिहीन बैटल कैट को वहीं छोड़ हॉटडॉग He-Man को अपने किले की तरफ ले चला। He-Man, मेरी आज्ञा का पालन करो, रॉकेट के पास जाकर खड़े हो जाओ। मॉडलॉक, जोंक, He-Man को रॉकेट से बांध दो। खुशी से मालिक। लगता है यह योजना सफल रहेगी। अब मेरी योजना पूर्ण हुई। पहले मैं ये रॉकेट छोड़ूंगा और फिर He-Man के मस्तिष्क को आज़ाद कर दूंगा। वो देखेगा कि वो इटरनॉस के साथ क्या करने जा रहा है। <laughs> मॉडल अलविदा He-Man, ये बारूद से भरा रॉकेट सीधा इटरनॉस पे गिरेगा और तुम सब कुछ देखते हुए भी कुछ नहीं कर पाओगे। दुष्ट हॉटडॉग ने मेरे मस्तिष्क को आज़ाद कर दिया जिससे कि मैं अपना और इटरनॉस का अंत देख पाऊँ। पर वो दुष्ट भी है और मूर्ख भी, क्योंकि अब मैं रॉकेट को रोक सकता हूँ, पर कैसे? अगर जंजीरें तोड़ दूँ तो नीचे गिर पड़ूंगा, इसलिए बंधे बंधे ही इसे रोकने का तरीका ढूंढना होगा। कड़ाक! इसकी लोहे की भारी परत तोड़ना तो आसान था, पर इसे रोकूं कैसे? इन तारों बटनों को समझने का समय नहीं है। ओह, लगता है रास्ता मिल गया। युवा लड़ाको, क्या तुम समझ गए कि He-Man किस रास्ते की बात कर रहा है? इस चक्र से रॉकेट की दिशा तय होती होगी। मैं इसे घुमाकर रॉकेट की दिशा बदल देता हूँ। और अब यहाँ से निकलने का समय आ गया है। ये टूटी जंजीरें, चटाक कड़ाक। और अब वक्त है एक बढ़िया गोता लगाने का। यहाँ से निकलकर बैटल कैट को संभालता हूँ। रॉकेट की अब कोई चिंता नहीं। लगता है हॉटडॉग खुद इस समस्या का अंत कर देगा। थोड़ी देर बाद हॉटडॉग का रॉकेट आता दिखाई दिया। उफ मालिक देखो, He-Man ने कुछ गड़बड़ कर दी। ये इधर ही आ रहा है। He-Man ने मुझे हराने की हिम्मत कैसे की? मेरी जूती मेरे सर। अब मुझे इसे नष्ट करना पड़ेगा। पर इस हार से मुझे एक नया विचार आया है। इस बार He-Man मेरी चाल से नहीं बच पाएगा। बड़ा हॉटडॉग की चाल कामयाब नहीं हो पाई। He-Man.
इटरनॉस शहर में राजा रानी अपनी प्रजा को देखकर प्रसन्न हो रहे हैं। रानी, अपने बच्चों को खुश देखकर कितना अच्छा लग रहा है। इटर्निया के बालक। हाँ, मैं शाम तक यहाँ खड़ी इन्हें खेलते देख सकती हूँ। इधर इटर्निया के तीन सर्वाधिक शक्तिशाली नायक एक समस्या पर चर्चा कर रहे हैं। अंतरिक्ष ज्योतिष ने आज सुबह कहा, इटर्निया का भविष्य अपने से खतरे में है। इस पहेली का अर्थ क्या है? मुझे डर है इसका संबंध स्केलेटर या हॉटडॉग से अवश्य है। कुछ देर बाद शाम ढलने पर बच्चे बच्चे गायब हो गए। शाम को बच्चे घर लौट गए थे, पर वे घर नहीं पहुँचे। तभी इटर्निया के पश्चिमी दल का मुखिया स्ट्रेटोस वहाँ हाफता हुआ पहुँचा। मैं खोए हुए बच्चों की तलाश में गया था, पर वे कहीं नहीं मिले। एक बुरी खबर आई है He-Man. तलाश करते समय मैंने उत्तरी मैदान में एक बड़ी सेना एकत्रित होते हुए देखी। इटर्निया की सुरक्षा खतरे में है। हम अपने बच्चों को बेहद प्यार करते ज़रूर है, लेकिन अपनी मातृभूमि से अधिक नहीं। हमें पहले इस नए खतरे से निपटना होगा। हम सेना को इटर्निया की सुरक्षा के लिए यहीं छोड़ते हैं और उत्तरी मैदान की तरफ़ जाते हैं। वे उत्तरी मैदान में पहुँचते ही एक तेज़ तूफ़ान में फंस गए। इस तूफ़ान ने हमारी खोज मुश्किल बना दी। कोई बात नहीं टीला, हम एडम से दूर नहीं हैं। बच्चों के साथ राजकुमार एडम्स भी गायब हो गया। शीघ्र ही तूफ़ान थम गया। तूफ़ान रुक गया। अब मैं उड़कर खोज करता हूँ। उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी स्ट्रेटोस, वो रही सेना। यदि मेरी आँखें धोखा नहीं खा रही तो स्केलेटर उनका सेनापति है। चलो देखते हैं स्केलेटर क्या चाहता है। पता नहीं उसने इतनी जल्दी इतनी बड़ी सेना कैसे बना डाली। मुझे मालूम है, बच्चों का गायब होना और फिर स्केलेटर का सेना के साथ आना मात्र संयोग नहीं। तो महान He-Man आत्मसमर्पण करने आया है। गलत स्केलेटर, मैं तुम्हारी सेना को रोकने आया हूँ और यह जानने की कि तुम ही बच्चों के गायब होने के जिम्मेदार हो। मूर्खों, बच्चे ही मेरी सेना है। मेरे साथियों ने लाइट ऑफ जोर पर कब्जा कर लिया है। बच्चे मेरे नियंत्रण में हैं और तुमने बच्चों की उम्र भी बढ़ा दी है जिससे हम उन्हें पहचान न पाएँ। ठीक He-Man, अब तुम फंस गए हो। यदि तुम मेरी सेना को नष्ट करते हो तो अपने बच्चों को नष्ट करते हो, और यदि मेरा सेना यदि मेरी सेना जीतती है तो इटर्निया पर मेरा राज होगा। अब जाओ He-Man, मैं कल इटरनॉस पर हमला करूँगा। हम कोई रास्ता निकाल लेंगे स्केलेटर। अब हम क्या करें, बच्चों को बचाएँ या इटर्निया को? दोनों को। हम भयानक गुफा की तरफ चलते हैं। इस समस्या का समाधान नहीं मिलेगा, वहीं मिलेगा, भयानक पर्वत पर। भयानक गुफा यहीं कहीं होगी। शायद वह रास्ता गुफा की तरफ जा रहा है। इटर्निया के योद्धा शीघ्र गुफा तक जा पहुँचे। मुझे यहाँ से पाप की गंध आ रही है। यही भयानक गुफा होगी। योद्धा गुफा में प्रवेश कर गए। यही वह जगह होगी। सावधान रहना होगा, यहीं कहीं मौजूद होगा खतरा। तुम आगे नहीं बढ़ोगे योद्धा, शर्त लगाते हो? तुम जैसे दुष्ट हमारी दृढ़ता के आगे नहीं टिक सकते। था लड़ाई अधिक देर नहीं चली। हमें लगता है हम सही जा रहे हैं। दीवार? यह बाधा परेशानी ज़रूर है, पर यह हमें अधिक देर रोक नहीं पाएगी। जब He-Man ने दीवार की दूसरी तरफ़ देखा, वो रही लाइट ऑफ़ जोर, बस इनसे निपटना है। तो तुम यहाँ तक आ पहुँचे He-Man, पर अब आगे नहीं जा पाओगे। तभी तो देखो क्या होता है। धाड़ धाड़। अब तुम्हारा नियंत्रण खत्म होता है। आह, इसने लाइट ऑफ़ जोर छीन ली। स्टेटोस के जाते ही दुष्ट योद्धाओं ने He-Man को घेर लिया। तुमने मशाल तो मुझसे छीन ली, पर मेरे साथ ही आ गए तुम्हें कुचलने। लगता है हम इन सब का मुकाबला नहीं कर पाएँगे। ओह, बच्चों पर से जादू हट गया। क्रोधित स्केलेटर हमें वापस बुला रहा है। गुर, और हम He-Man को कुचलने ही वाले थे। मूर्ख स्केलेटर ने हमारी मदद कर दी। जब उसे पता चलेगा तो वो पागल हो जाएगा। चलो इटर्निया चलकर देखते हैं कि बच्चे वापस आ गए हैं या नहीं। योद्धा वापस इटर्नो शहर की तरफ़ बढ़ चले। He-Man, वो देखो, बच्चे दोबारा सामान्य हो गए हैं। योद्धा बच्चों के साथ घर की तरफ़ लौटने लगे। बच्चों को खुश देख कितना अच्छा लग रहा है। मानो आज सारे शहर में दिवाली मन रही हो और स्केलेटर की शक्ल देखने वाली होगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं He-Man की किसी अगली कॉमिक्स में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।